हरे कृष्णा मित्रों मेरे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है और आज हम बात करेंगी यदि आपकी जनकुर्णली के अंदर कोई ग्रहे अशुप परभाव दे रहें तो उसके लक्षन क्या होंगे और उसके उपाय क्या होगे कई बार देखने को आता है कि हमको पता ही नहीं चल पाता है कि कौन से ग्रह की वज़े से आप प्रेशानियों से जूज रहें असफलताओं से जूज रहें आपके जीवन के अंदर जो अर्चने आ रही हैं हर कारे मे बाधा जाती है चाहे हो शारेल रूप बीमार रहते हैं मांसी को से आप पेडित रहते हैं या पिर आतिक रूप से आगा काफी कमजौर हैं काफी मैनत करने के बाद आप पैसा नहीं कम आप रहे हैं या करियर के अंदर जो सफलता आपको मिलनी चाहिए थी वो आपको नहीं मिल पा रही है यदि आपकी शादी शुदा जिंदगी में काफी कड़वाट रहती है प्रेशानिया रहती हैं, रोज लड़ाई जगड़े रहते हैं और यदि आपकी शादी नहीं हो पा रही है यदि आपकी जीवन के अंदर प्रेमी प्रेमी का है तो उसके पीछे वो जो जीवन में सफलता मिलनी है वो नहीं मिल पा रही है इसी प्रकार के बहुत सारे पर्षन है जो की हमें पता चलना चाहिए कि जर्मकुंड़ी के अंदर कौन सा ग्रह ख्राब होने की वज़े से कौन सा लक्षन है यदि ये हमको पता चल जाता है तो होता क्या है दोस्तो फिर आप उस ग्रह से सम्मांदित उपाय आसानी से करके जीवन के अंदर सफलता प्राप कर सकते हैं ये जो हम बात करेंगे नो ग्रहों के बारे में बात करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि नो ग्रहे जब आपको दुश परिणाम देते हैं या अशुप परिणाम देते हैं तो उसके लक्षन क्या होंगे और फिर उपाय आप क्या कर सकते हैं मैं यहाँ पर जो आपको उपाए बताऊंगा बहुत सरल उपाए बताऊंगा आपके वाल अपने लक्षन और ग्रहां की इस्थिति को देखकर पता कर सकते हैं कि कौन सा ग्रह आपको नुकसान दे रहा है दोस्तों जनकुनली के अंदर ही छुपा होता है कि हमारी मानसिक इस्थि, शारिय्डिक इस्थि, आर्थिक इस्थि और सामाजिक इस्थि क्या रहने वाली है यदि हम जनकुली में दिये गई संकेतों को उसके अंदर जो 9 ग्रह होते हैं, 12 राशी होती हैं, 27 नक्षत्र होते हैं और दशा और गोचर के आधार पर यदि थोड़ा सा भी हम उसको ध्यान पूर्वक्त यदि समझ लेंगे तो जीवन के अंदर आप देखेंगे कि सफलता प्राप्त करने में आपको उतनी मुश्किल नहीं होगी तो चलिए दोस्तों हम इस सीरीज में शूर करने जा रहे हैं, नाउग रहे हैं और उनके परिणाम, दुश परिणाम और उपाय क्या होंगे यदि किसी की जन्मकूर्ली के अंदर बुद्ग रहे अशुप परभाव देराएं जिसके कारण उसके जीवन के अंदर अंचाही या फिर अक्समात कोई दुरगटना घटती है शरीर के अंदर, नियूरोलोजिकल, मानसिक या फिर किसी भी परकार की दिमाग से संबंदे, ब्रेन से संबंदे, प्रॉब्लम आती है तो यह बूद्ग रह के अशुप होने के लक्षन है उसके जब जबान लड़कडा जाएगी, मेमरी पावर काफी लोस हो जाएगी, शरीर के अंदर काफी कमपन होगा और छोटी छोटी बातों में ऐसा व्यक्ति घबरा जाता है बुद्ध के अशुप परभाव होने के वज़े से ऐसे व्यक्ति को जो लोजिकल बाते हैं या लोजिक उसको समझ में नहीं आता है और जहां कैल्कुलेशन की बात होती है हम बोल सकते हैं कि गनित सब्जेक्ट जिसको हम कहते हैं उसका वो काफी कमजोर हो जाता है लर्निंग पावर भी ऐसे व्यक्ति की काफी कमजोर हो जाता है दोस्तों यदि ये लक्षन किसी की जन्पुर्ली के अंदर है या आप की जन्पुर्ली के अंदर है तो आप मान कर चलिए कि आपका बुद्ध ग्रह अशुप परभाव दे रहा है अब हम बात करते हैं कि इसका सरल उपाय क्या है यहाँ पर मैंने जो यह सीरिज बना रहा हूँ वो सरल उपाय के लिए बना रहा हूँ आपके वह लक्षन देखिए और फिर उसका उपाय कर लिए सिंपा तो आपको अपने जो भी आप कपड़े पहनते हैं इस्पेशली जो टी शर्ट शर्ट या जो अपर साइड में जो ड्रेस पहनते हैं आप कोशिश करिए कि ग्रीन कलर और ग्रीन कलर की जो फैमिली होती है वो शेट्स आप ज्यादा प्रियोग करें दूसरी बात यदि आपकी कोई सिस्टर है या उनकी बेटी है तो अपने शम्ता अनुसार अपने रिती रिवाज के अनुसार उनकी जितनी भी आप मदद कर सकते हैं वो आप करेंगे तो बुद्ध ग्रहे आपको शुब लाब देने शुरू कर देगा तीसरी बात आपको कोशिश करने चाहिए कि अपना कमिटमेंट पूरा करें और यदि आप पुजा पार्ट में विश्वास करते हैं तो आप भगवान विश्णों की अराद ना करें दोस्तों यहां पर मैंने बताया कि बुद्ध ग्रहे के अशुब लक्षण क्या होते हैं और उनके सरालूप आए यहां पर मैंने जो भी चीज़े आपको बताई उनमें से आप करेंगे तो निश्चित रोप से आपको उसमें लाब मिलेवान हैं दोस्तों सभी नो ग्रहों के बारे में अब उसके अशुब लक्षण अशुब शंकेत क्या हैं और फिर उनके उपाई क्या हैं वो पूरी मैने सीज़ बनाई हैं आप अपने लक्षण उनमें से मैच करें और फिर आप उनके सरवत उपाई करके जीवन में लाब उठा सकते हैं हरे क्रिश्णा